दोस्तों बॉलिवुड फिल्म जगत में कई अभिनेत्रिया है जो आज फिल्म जगत की जानी मानी अभिनेत्रियों में से एक है लेकिन आज आज आपको इन अभिनेत्रों के उन प्रेमियों के बारे में बता रहे है जिनको इन अभिनेत्रियों फैमस होने के बाद छोड़ द आये जानते हैं उन अभिनेत्रियों के प्रेमियों के बारे में प्रियंका चोपड़ा और असीम मर्चेंट शोहरत और स्टारडम हासल करने से पहले दिसी गरल प्रियंका चोपड़ा असीम मर्चेंट को डेट कर रही थी मिस वर्ड बनने के बाद कथित और पर उसने उसे डस लिया, 2014 में दोनों फिर से खबरों में थे, क्योंकि असीम ने अपने जीवन पर एक फिल्म बनाने की योजना की गोशना की, इसने प्रियंका को ब्रभावित किया और उसने उन्हें इस मुद्दे पर कानोनी नोचिस भी भेजा, आज उन्होंने नकेवल बलेवुड में बलक निहार पांडिया को काफी समय तक डेट किया, दोनों पहली बार मुंबई के एक एक्टिंग स्कूल में मिले थे, उन्होंने हिमेश रेंश मिया के एलबम आपके सुरूर के दो अलग-अलग गीतों में भी अभिने किया, खबरों की माने तो दोनों अलग होने से पहले इन रिलेशनशिप में रहे थे, उनके ब्रेक अप के बाद धीपिका ने रनबीर कपूर को डेट करना शुरू कर दिया, साथ ही रनबीर कपूर के धोका देने के बाद धीपिका ने रनवीर सिन का हाथ थाम लिया और उनके साथ शादी कर ली, रनबीर कपूर और अवंतिक बॉलिवुड अभिनेता रनबीर कपूर दिलफैक अभिनेता है कहा जाता है कि अभिनेता इम्रान खान की पत्मी अवन्तिका मल्लिक रनबीर कपूर की पहली क्रश थी। बॉलिवुड की फैमस अभिनेत्री बन चुकी अलिया भट फिल्म में अपने डेवधियों से पहले वे हली दादर कर को डेट कर रही थी। अनुष्का और जोहें में मौडलिंग के दिनों में बैंगलोर में मिलने के बादे एक दूसरे को डेट करना शुरू किया। दोनों बॉलिवुड में अपनी किसमत आज माने के लिए मुंबई आये। जब अनुष्का को रव ने बना दी जोडी में ली इसके बाद जोहें वापस बैंगलोर चलेगे और यहीं से इनका रिष्टा तूट गया। अनुष्का अपने करियर में आगे बढ़ दी गई और आज वे भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली से शादी कर खुशी खुशी रहा रही है।